अनलॉक वन को लेकर यूपी सरकार ने गाइडलाइन जारी कर दी है। अनलॉक वन में सरकार की ओर से बहुत सी रियायतें दी गई हैं। इसी को लेकर R9 TV ने ADG कानून व्यवस्था प्रशांत कुमार से बातचीत की है।
लॉकडाउन एक से लेकर लॉकडाउन चार तक काफी बंदिशें थीं, लेकिन अब अनलॉक वन शुरू हो चुका है, यानी कि बंदिशें कम हुई हैं। लेकिन बंदिशों हटने पे पुलिस की चुनौती बढ़ रही है। हमसे बात करने के लिए ADG law and order Prashant Kumar ji हैं। सर, अब बंदिशें खुल रही हैं, लोग अब बाहर आ रहे हैं, पुलिस की भी चुनौती बढ़ जाएगी। सर, कैसे इसको सर पूरी तरह से जो पुलिस फोर्स अभी तक काम कर रही थी, आगे भी कैसे काम करेगी सर?
हम लोग जो भी चुनौती है उसको अपॉर्चुनिटी के रूप में देख रहे हैं। जैसे हम लोगों ने बिना किसी एसओपी के या बिना किसी गाइडलाइन के, बिना किसी ट्रेनिंग के पूरे लॉकडाउन के दौरान कार्य किया और उसकी भूरी भूरी प्रशंसा प्रत्येक स्तर पे की गई, सभी मीडिया के बंधुओं द्वारा भी की गई और पुलिस ने वैसे वैसे भी कार्य किए। जब मृत व्यक्ति के घर वालों ने भी उसको छोड़ दिया तो उनकी भी अंत्येष्टि कराई। तो ऐसी स्थिति में अब हमारे पास जब अनलॉकडाउन हो रहा है, परिस्थितियां नॉर्मल हो रही हैं, तो हम अपनी स्ट्रेटजी उसी तरीके से चेंज करेंगे। इसके लिए पुलिस महानिदेशक महोदय ने विस्तृत निर्देश सबको जारी किए हैं और शहर इलाकों के लिए अलग, देहात इलाकों के लिए अलग, और जितने भी हमारे ये लाखों की संख्या में मजदूर भाई आए हैं, उनके, उनको लेके कोई विवाद, उनके आपसी पारिवारिक विवाद या उनका गांव के लोगों से कोई विवाद न हो, इसके लिए जो बीट सिस्टम है उसको सुदृढ़ीकरण किया जा रहा है। इसके अतिरिक्त जो हमारे विलेज डिफेंस सोसाइटी है, ग्राम सुरक्षा समिति है, डिजिटल हमारे वॉलंटियर्स हैं, इनको हम लोग एक्टिवेट कर रहे हैं। कुछ शहरी इलाकों में जैसे एस टेन है, एस नाइन का कंसेप्ट है, या सिटीजन सेंट्रिक कोई एक स्कीम जो लोकल स्तर पे लोगों ने बना रखी है, वो उस तरह उसको हम लोग और स्ट्रेंथन करके पब्लिक की सेवा करें।